नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है झारखंड एक नज़र में। आइए हम लोग पूरे झारखंड को एक नज़र में देखते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। हम लोग जानते हैं कि झारखंड का स्थापना 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिरसा मुंडा के जन्मदिवस के अवसर पर किया गया। भारतीय संघ में राज्य का स्थान अट्ठाईसवां है, मतलब कि अट्ठाईसवें राज्य के रूप में झारखंड अस्तित्व में आया। इसके बाद भी तेलंगाना का गठन किया गया, पर अभी वर्तमान में भी 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। और अगर क्वेश्चन आपका पूछा जाता है कि भारतीय राज्य भारतीय संघ में राज्य का स्थान बताइए, तो आपको अट्ठाईसवां ही आंसर देना होगा, क्योंकि अट्ठाईसवें राज्य के रूप में ही झारखंड अस्तित्व में आया था। झारखंड की राजधानी रांची है और उपराजधानी दुमका है। झारखंड में उच्च न्यायालय है जो कि उसकी राजधानी में ही स्थित है। वह इक्कीसवें उच्च न्यायालय के रूप में इसका स्थापना किया गया था। यहाँ की राजकीय भाषा हिंदी है और द्वितीय राजकीय भाषा उर्दू है। यहाँ पे अन्य भाषाएं भी बोली जाती है, जैसे कि संथाली, बांग्ला, मुंडारी, हो, कुड़ुख, पंचपरगनिया, नागपुरिया इत्यादि। अब हम लोग राज्य के प्रतीक चिन्ह के बारे में देखते हैं। तो राजकीय पशु है हाथी, जिसका वैज्ञानिक नाम है एलिफास मैक्सिमस। राजकीय पक्षी है कोयल, जिसका वैज्ञानिक नाम है कुकुलस कोनोरस। राजकीय वृक्ष है साल, जिसका वैज्ञानिक नाम है सोरोया रोबस्टा। राजकीय पुष्प है पलाश, जिसका वैज्ञानिक नाम है ब्यूटिया फ्रोंडोसा। राजकीय प्रतीक चिन्ह है चार जे अक्षरों के बीच अशोक चक्र, जिसका डिजाइन अमिताभ पांडे के द्वारा किया गया था और यह राष्ट्रीय अभिकल्पना संस्थान अहमदाबाद में कार्यरत थे। अब हम लोग झारखंड के भौगोलिक परिचय के बारे में जानेंगे। तो भौगोलिक स्थिति है झारखंड का, भारत के उत्तर पूर्वी भाग में ये स्थित है। इसका चौड़ाई है, मतलब कि पूरब से पश्चिम तक का पूरा इसका चौड़ाई है वह चार सौ तिरसठ किलोमीटर है और उत्तर से दक्षिण तक का जो ये लम, इसका लंबाई है वह 380 किलोमीटर है। अक्षांशीय विस्तार है इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकेंड से लेकर के पच्चीस डिग्री उन्नीस मिनट पंद्रह सेकेंड तक और देशांतरीय विस्तार है तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड से सतासी डिग्री संतावन मिनट पूर्वी देशांतर तक। अब हम लोग झारखंड की भौगोलिक सीमाएं देखेंगे, जिसका उत्तर में बिहार स्थित है, दक्षिण में उड़ीसा स्थित है, पूरब में पश्चिम बंगाल स्थित है और पश्चिम में छत्तीसगढ़ एवं उत्तर प्रदेश स्थित है। मतलब कि झारखंड राज्य की सीमा पांच राज्यों को स्पर्श करती है, बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि बिहार के दक्षिण में कौन स्थित है या उड़ीसा के उत्तर में कौन स्थित है, तो आपका आंसर झारखंड होना चाहिए। क्वेश्चन ऐसे भी कभी-कभी टर्न करके पूछ लिया जाता है।
झारखंड का क्षेत्रफल उनासी हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर स्क्वायर है और ग्रामीण क्षेत्रफल सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस किलोमीटर स्क्वायर है। अगर हम पूरे क्षेत्रफल में से ग्रामीण क्षेत्रफल को घटा दें तो हम लोग शहरी क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, जो कि है एक हज़ार सात सौ बानवे किलोमीटर स्क्वायर। ये तीनों डाटा में से अगर कोई भी आपको दो डाटा याद हो तो आप तीसरा डाटा निकाल सकते हैं खुद से ऐड सब्ट्रैक्ट करके। आगे हम लोग देखते हैं कि भारत के कुल क्षेत्रफल में इसका हिस्सा 2.42% है और क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का देश में पंद्रहवां स्थान है। क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का सबसे बड़ा जिला पश्चिमी सिंहभूम है और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला रामगढ़ है। अब हम जलवायु देखते हैं तो झारखंड की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की जलवायु है और यहाँ औसत वार्षिक वर्षा 110 सेंटीमीटर से 140 सेंटीमीटर तक होती है। अब कुल क्षेत्रफल में वनों का प्रतिशत हम लोग देख लेते हैं कितना है, वन के बारे में जान लेते हैं। तो कुल क्षेत्रफल में वनों का प्रतिशत 29.62% है और क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम बात करें तो सर्वाधिक वनाच्छादित जिला पश्चिमी सिंहभूम है और न्यूनतम वनाच्छादित जिला जामताड़ा है। वहीं अगर हम प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक वनाच्छादित जिला देखें तो वह लातेहार है और प्रतिशतता के दृष्टि से सबसे कम वनाच्छादित जिला जामताड़ा है। मतलब कि जामताड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से भी सबसे कम वनाच्छादित जिला है और प्रतिशतता की दृष्टि से भी सबसे कम जामताड़ा ही वनाच्छादित जिला है। आगे देखते हैं झारखंड में कुल कृषि योग्य भूमि अड़तीस लाख हेक्टेयर है। और अब हम लोग झारखंड का प्रशासनिक परिचय के बारे में देखते हैं। झारखंड में कुल प्रमंडलों की संख्या पाँच है, जिसमें है पलामू, उत्तरी छोटा नागपुर, संथाल परगना, कोल्हान और दक्षिणी छोटा नागपुर। अब हम लोग बारी बारी से प्रत्येक प्रमंडल का हेडक्वार्टर देखेंगे और प्रत्येक प्रमंडल में कितना जिला स्थित है ये जानेंगे। तो आइए पहले पलामू देखते हैं। तो पलामू प्रमंडल में तीन जिला स्थित है, जिसमें है गढ़वा, पलामू और लातेहार। और पलामू प्रमंडल का हेडक्वार्टर मेदिनीनगर में स्थित है, जो कि पलामू जिला का भी हेडक्वार्टर है। अब हम लोग देखेंगे उत्तरी छोटा नागपुर। उत्तरी छोटा नागपुर में सात जिला स्थित है और उत्तरी छोटा नागपुर का हेडक्वार्टर हजारीबाग है। वो सातों जिले हैं चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, रामगढ़, बोकारो और धनबाद। अब हम लोग संथाल परगना के बारे में देखते हैं। संथाल परगना में छः जिले स्थित हैं और संथाल परगना का हेडक्वार्टर दुमका में स्थित है। तो छः जिले के नाम जानते हैं हम लोग, वह है दुमका, जामताड़ा, साहेबगंज, पाकुड़, गोड्डा और देवघर। इसी प्रकार हम लोग कोल्हान प्रमंडल को देखते हैं। कोल्हान प्रमंडल में कुल तीन जिला स्थित है, जिसमें है पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां। कोल्हान प्रमंडल का हेडक्वार्टर चाईबासा में स्थित है, जो कि पश्चिमी सिंहभूम जिला का भी हेडक्वार्टर है। अब हम लोग दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल को देखते हैं। दक्षिणी नागपुर प्रमंडल में पांच जिला स्थित है, जिसमें है रांची, खूंटी, सिमडेगा, गुमला और लोहरदगा। और दक्षिणी छोटा नागपुर का हेडक्वार्टर रांची में स्थित है। आप पहले पढ़ चुके हैं कि राज्य निर्माण के समय जिलों की संख्या झारखंड में 18 थी और बाद में छः और जिलों का निर्माण किया गया और अभी वर्तमान में कुल जिलों की संख्या 24 है। वो नवनिर्मित छः छः जिले थे लातेहार, जामताड़ा, सिमडेगा, सरायकेला खरसावां, खूंटी और रामगढ़। में लातेहार का निर्माण 4 अप्रैल 2001 ईस्वी को किया गया था। जामताड़ा का निर्माण 26 अप्रैल 2001 ईस्वी को किया गया था। सिमडेगा का निर्माण 30 अप्रैल 2001 ईस्वी को किया गया था। सरायकेला खरसावां का निर्माण भी 2001 में किया गया था। खूंटी का निर्माण 12 सितंबर 2007 में किया गया था और रामगढ़ का निर्माण 12 सितंबर 2007 में किया गया था। रामगढ़ सबसे नवीनतम जिला है। झारखंड में कुल अनुमंडलों की संख्या 45 है और कुल प्रखंडों की संख्या दो सौ चौंसठ है। कहीं कहीं आपको दो सौ तिरसठ भी देखने मिलेगा और कहीं कहीं दो सौ चौंसठ भी देखने के लिए मिलेगा। यह ऑफिशियल डाटा आज तक क्लियर नहीं हो पाया है कि झारखंड में कुल प्रखंड दो सौ तिरसठ है या दो सौ चौंसठ। कहीं दो सौ तिरसठ मिलता है तो कहीं दो सौ चौंसठ मिलता है। झारखंड में नगर निगमों की संख्या नौ है, जिसमें कि है वो नौ नगर निगम का नाम हम लोग देख लेते हैं। वह है रांची, धनबाद, देवघर, चास, आदित्यपुर। आदित्यपुर सरायकेला खरसावां जिला में स्थित है। हजारीबाग, मेदिनीनगर, मानगो, मानगो पूर्वी सिंहभूम में स्थित है और गिरिडीह। कुल गांवों की संख्या बत्तीस हज़ार छः सौ पंद्रह है और कुल पंचायतों की संख्या चौवालीस सौ दो है। जिला परिषदों की संख्या चौबीस है और अगर वहीं हम जिला परिषद के सदस्यों की संख्या का बात करें तो वह पाँच सौ पैंतालीस है। राज्य में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय भी स्थित है, जो कि रांची जिला में ब्राम्बे में स्थित है। अब हम लोग झारखंड राज्य के राजनीतिक परिचय को देखेंगे तो यहाँ विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या बेरासी है, जिसमें कि इक्यासी सदस्य निर्वाचित होते हैं और एक सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं।
तो इक्यासी निर्वाचित सदस्य में एसटी हेतु आरक्षित सीटों की संख्या है अट्ठाईस, एससी है एससी हेतु आरक्षित सीटों की संख्या है नौ और अनारक्षित सीटों की संख्या चवालीस है। आगे हम अगर लोकसभा का बात करें तो लोकसभा में कुल सीटों की संख्या चौदह है, जिसमें कि एससी के लिए सिर्फ एक सीट आरक्षित है जो है पलामू, एसटी के लिए पाँच सीट आरक्षित है और अनारक्षित सीटों की संख्या
की संख्या आठ है।
और राज्यसभा में कुल सीटों की संख्या छः है। तो अगर कुल सांसदों की संख्या का बात किया जाए तो वह बीस है, चौदह लोकसभा वाला और छः राज्यसभा वाला, दोनों मिलाकर के कुल सांसदों की संख्या बीस। सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र राज्य का सिंहभूम है और सबसे छोटा संसदीय क्षेत्र चतरा है। आगे हम लिंगानुपात देखते हैं तो झारखंड का लिंगानुपात नौ सौ उनचास महिला प्रति एक हजार पुरुष है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला पश्चिमी सिंहभूम है, जिसमें कि एक हज़ार पाँच महिला प्रति एक हज़ार पुरुष है और न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला धनबाद है, जिसमें नौ सौ नौ महिलाएं प्रति एक हज़ार पुरुष हैं। आगे हम राज्य का साक्षरता दर देखते हैं तो राज्य का साक्षरता दर है 66.4 परसेंट, जिसमें कि पुरुष साक्षरता दर है 76.8 परसेंट और महिला साक्षरता दर है 55.4 परसेंट। सर्वाधिक साक्षर जिला है रांची और वहीं न्यूनतम साक्षर जिला पाकुड़ है। अब हम लोग झारखंड का जनजातीय परिचय देखते हैं तो झारखंड की जनसंख्या में एसटी का प्रतिशत 26.2 परसेंट है और झारखंड की जनसंख्या में एससी का प्रतिशत 12.1 परसेंट है। जनसंख्या की दृष्टि से चार बड़ी जनजातियां हैं, संथाल, उरांव, मुंडा, हो। यहाँ अनुसूचित जनजातियों की संख्या बत्तीस है, जिसमें कि आठ आदिम जनजाति हैं। वह आठ आदिम जनजातियों के नाम है असुर, पहरिया, सबर, बिरहोर, बिरजिया, कोरबा, माल पहाड़िया और सौरिया पहाड़िया। हम लोग राज्य का जनसंख्या देखते हैं तो राज्य की कुल जनसंख्या है तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस, जिसमें कि पुरुष जनसंख्या है एक करोड़ उनहत्तर लाख तीस हज़ार तीन सौ पंद्रह और महिला जनसंख्या है एक करोड़ साठ लाख संतावन हज़ार आठ सौ उन्नीस। भारत की कुल जनसंख्या का यह two point seven two percent है। 2001 से 2011 में जनसंख्या वृद्धि दर इसका 22.42 परसेंट रहा है। राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला रांची है और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला लोहरदगा है। अब हम लोग जनसंख्या घनत्व देखते हैं तो राज्य का जनसंख्या घनत्व है 414 व्यक्ति प्रति किलोमीटर स्क्वायर। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला धनबाद है, जहां 1316 व्यक्ति प्रति किलोमीटर स्क्वायर है और, और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला सिमडेगा है, जहां पे एक सौ उनसठ व्यक्ति प्रति किलोमीटर स्क्वायर रहते हैं।
प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक जनजातीय आबादी वाला जिला खूंटी है और सबसे न्यूनतम जनजातीय आबादी वाला जिला कोडरमा है। वहीं सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला रांची है और न्यूनतम जनजातीय जनसंख्या वाला जिला कोडरमा है। सर्वाधिक यहाँ पे बोली जाने वाली जनजातीय भाषा संथाली है और सर्वप्रमुख जनजातीय त्यौहार सरहुल है। सबसे प्रमुख यहाँ का लोक नृत्य छऊ है, जो सरायकेला खरसावां जिला में बहुत ज़्यादा फेमस है। तो आज हम लोग झारखंड के बारे में बहुत सारा इम्पोर्टेंट पॉइंट पढ़े। उम्मीद है कि आप लोग को याद हुआ होगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट video में। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.